Welcome back to Malviya CAD solution. तो यहाँ पर देखिए हमने फिफ्थ पार्ट क्रिएट किया है गैस रेगुलेटर का। ये एक स्क्रू है जो रेगुलेटर को टाइट करने वाला है दोनों साइड से। तो यहाँ पर देखिए हमने कुछ बेसिक फीचर यहाँ पे यूज़ किए हैं, जैसे रिवॉल्व बॉक्स, फिर यहाँ पर कॉस्मेटिक थ्रेड यहाँ पे अप्लाई किए हैं, फिर यहाँ पर इस रॉड में हमने दोनों साइड में डोम फीचर का यूज़ किया है। तो आप वीडियो पर एंड तक बने रहिए और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और हर बार की तरह इसका ड्राइंग भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से चेक कर सकते हैं। इसके प्रीवियस पार्ट के tutorial भी हमने उसकी लिंक यहाँ पर दे रखी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां से देख सकते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए हम सबसे पहले फ्रंट प्लेन सिलेक्ट करेंगे, फिर यहाँ पर एक सेंटर लाइन ड्रॉ करनी है। यहाँ पे ओरिजिन पॉइंट से यहाँ पर देखिए मिड पॉइंट लाइन यहाँ पर टिक कर देंगे और ओरिजिन पॉइंट से ऐसे वर्टिकल हम एक सेंटर लाइन ड्रॉ कर देंगे। फिर यहाँ पर यहाँ पर लाइन टूल एक्टिवेट करना है। फिर आपको इस तरह से एक लाइन ड्रॉ करके इस तरह का एक स्केच ड्रॉ करना है। देखिए इस तरह से ये एक स्केच ड्रॉ करना है। अब हम इसके सारे डायमेंशन अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर डायमेंशन टूल एक्टिवेट करेंगे, फिर यहाँ, यहाँ से इसका फुल राउंड आपको अप्लाई करना है एट एम एम। फिर आपको क्या करना है, इस लाइन को सिलेक्ट करना है और इस लाइन को सिलेक्ट करना है। फिर इन दोनों को सिलेक्ट करने के बाद इसे कोलिनियर कर देना है। फिर से स्मार्ट डायमेंशन हम एक्टिवेट करेंगे। फिर इस लाइन को सिलेक्ट करना है, इसका सेंटर डायमीटर फाइव एम एम अप्लाई करेंगे। अब यहाँ पर इसका डिस्टेंस रहेगा फाइव एम एम और यहाँ पर इस बॉटम लाइन से इस पॉइंट का डिस्टेंस रहेगा इलेवन एम एम। फिर यहाँ पर इस लाइन से इस पॉइंट का डिस्टेंस रहेगा टू पॉइंट फाइव एम एम।
इस लाइन से इसका taper angle 50 M M, fifty, fifty degree इसका एंगल रहेगा। फिर यहाँ पर इसका एंगल रहेगा 55 डिग्री और यहाँ पर इसका डिस्टेंस 3 एम एम अप्लाई करेंगे। तो देखिए इस तरह से हमारा स्केच फुल्ली डिफाइन हमने यहाँ पर कर दिया है। अब सिंपली आपको फीचर में जाना है और यहाँ पर देखिए रिवॉल्व वॉश अप्लाई करना है, सिंपली ओके कर देना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर सर्च कमांड, यहाँ पे आपको टाइप करना है कॉस्मेटिक थ्रेड। आप यहाँ से मेन्यू बार में इंसर्ट वाले मेन्यू में जाके भी एक्टिवेट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर इसका लोकेशन, थ्रेड का लोकेशन हम इस एज को सिलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पर अनसिमेट्रिक, फिर आपको मशीन थ्रेड, फिर यहाँ पर इसकी साइज अप्लाई करनी है एट बाय वन पॉइंट फाइव, फिर ब्लाइंड कंडीशन यहाँ पर एट एम एम अप्लाई करेंगे और सिंपली ओके कर देना है। अब यहाँ पर हमें थ्रेड शो नहीं हो रहे हैं, सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद डॉक्यूमेंट प्रॉपर्टी, फिर यहाँ पर डिटेलिंग में जाना है, फिर शेडेड कॉस्मेटिक थ्रेड सिलेक्ट करके ओके कर देना है। तो देखिए यहाँ पे थ्रेड अप्लाई हो जाएंगे। अब यहाँ पर इसका अपीयरेंस अप्लाई करेंगे। अपीयरेंस में जाएंगे, मेटल में जाएंगे, फिर यहाँ पर ब्रास और पॉलिश ब्रास यहाँ पर अप्लाई करेंगे। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर होल विजार्ड में जाएंगे। होल विजार्ड में जाने के बाद यहाँ पर सिंपल होल, फिर यहाँ पर अनसिमेट्रिक ड्रिल साइज, यहाँ पर इसका साइज रहेगा four M M through all. Position में हम क्या करेंगे, इस सर्कल, इस सर्कुलर फेस को सिलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पर, यहाँ पर हम ये होल सिलेक्ट कर देंगे, सेट कर देंगे। एस्केप की से हम आउट हो जाएंगे। फिर आपको क्या करना है, यहाँ पर प्लेन सिलेक्ट करना है। तो हम यहाँ पर राइट प्लेन सिलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पर कंट्रोल की होल्ड करनी है और इस पॉइंट को सिलेक्ट करना है। इस पॉइंट को सिलेक्ट करने के बाद मेक ऑन प्लेन यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो देखिए ये हमारे जिस प्लेन में हमने सिलेक्ट, सेट किया है इस होल को, वहाँ पर सेट हो जाएगा। और फिर एस्केप की से आउट हो जाएंगे। फिर आपको क्या करना है, स्मार्ट डायमेंशन, तो इस फेस को सिलेक्ट करना है, इस पॉइंट को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर इसका डिस्टेंस रखेंगे 2.5 एम एम।
और सिंपली ओके कर देंगे। तो देखिए इस तरह से यहाँ पर होल अप्लाई हो गया है। फ्रंट प्लेन सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर स्केच ड्रॉ करना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर इस सर्कल को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर कन्वर्ट एंटिटी कर देंगे। अब फीचर में जाना है और एक्सट्रूड बॉस अप्लाई करना है। एक्सट्रूड बॉस में यहाँ पर ब्लाइंड कंडीशन की जगह हम मिड प्लेन सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर इसकी साइज रखेंगे 32 mm और फिर सिंपली ओके कर देना है। फिर से एडिट में जाएंगे, यहाँ पर देखिए मर्ज रिजल्ट, इसे अनटिक कर देना है और फिर ओके करना है। फिर आपको इंसर्ट मेनू में जाना है, फीचर में जाना है और यहाँ पर डोम फीचर को एक्टिवेट करना है। यहाँ पर इस फेस को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर इसकी साइज रखेंगे 2 mm, फिर ओके करना है। मिरर, मिरर टूल एक्टिवेट करेंगे, सिलेक्ट करना है front plane, mirror, mirror dome feature को सिलेक्ट करना है, ओके करना है। तो देखिए यहाँ पर हमारा स्क्रू रेडी हो गया है। ये हमारा फिफ्थ पार्ट रहेगा, इसे सेव कर देते हैं। तो हमारे प्रोजेक्ट का नाम है गैस रेगुलेटर, इसमें हम इस पार्ट को हम सेव करेंगे पार्ट फिफ्थ के नाम से और सेव कर देंगे। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और नेक्स्ट पार्ट के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। और आप चैनल, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए ताकि ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियोस और ऐसे प्रोजेक्ट आपको रोज मिलते रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।